बेमेतरा के विरनपूर में हुई हिंसक जड़प में बारे गए बुनिश्वर साहू के परीजनों का दुर्ग के कमिश्णर ने बयान लिया संभादा युक्त महादेव कावरे के समक्ष अपना बयान दर्ज कराने के बाद बुनिश्वर साहू के पिता ने कहा कि मौफजा नौकरी उनके लिए कोई माईने नहीं रखती उन्हें जल्दी से जल्द सिर्फ निया चाहिए उनके बेटी के हत्या करने वालों को कड़ी से कड़ी सजा मिली चाहिए और उन्होंने सरकार पर पूरा भरोसा है ये भी कहा आपको बता दें कि विरनपूर में दो समुदायों के बीच हुई हिंसक जड़प में भुनीश्वर साहू की हत्या होई थी पुलिस ने इस मामले में अभी तक 11 आरोप्यों को ग्रफतार किया है और इसी घतना क्राम को लेकर कमिश्वर ने करीब 40 में तक दुनीश्वर के पिता का बयान भी दज़ गया और इस बयान को फिलहाल गुपनी रखा गया है मेरे बत्ते की कातिल को सक्ति सज़ और जल दिस जल सज़ सज़ मिले किस वजे सिवा कैसा हुआ यह सब पूछे अमने बता दिये सब दे दिये उसके ब्यान अपनी सबूर और हमें बहुत सरकार पर भरोसा है कि जरूर कारवाई होंगा और सक्टे सक्ट जरूर सज़ा मिलेंगा गुनेगार को बिरनपूर जिलाबी मेत्रा में जो घटना हुई है उसके समद में जाच चल रही है और पहले भी कुछ लोंगे बयान हुए है आज भी बयान हुए है और अमने जो है जानकर यहां भी एकत्र की जा रही है जो बयान है वो और प्रतिवेधन है वो अपनी रहेगा और अभी मैं इस तर्में नहीं बता सकते हैं